तुलसी के बारे में आप सभी भली भाती जानते होंगे पर क्या तुलसी का सही उपयोगा आप जानते हैं? अगर नहीं जानते हैं तो इस वीडियो को पुरी तरह से देखिए और समझे कि तुलसी के कई फायदे भी है तुलसी एक ऐसा पौधा है जो हर घर में आसानी से मिल जाता है चुकि हमारा भारत धर्मे की नगरी है तो धर्मे के हिसाफ से तुलसी का महात तो बहुत है बात में तुलसी के पत्तों को काफी लाबदायक माना जाता है तुलसी को आपको बता दें Holy Basil भी कहा जाता है अक्सर इसका सेवन दवाई के तौर पर भी किया जाता है ये से Medical Hub भी कहा जाता है चुकि भारत धर्मे की नगरी है तो जाहिर सी बात है कि भारत में तुलसी के पत्तों का धार्मेक महात्व है ही साथी साथ आपको बता दे कि इसका इस्तमाल औसदी के रूप में भी काफी किया जाता है यह पौधा बहुत आम है इसलिए सभी लोग इसके बारे में जानते हैं कि तुलसी का पौधा कैसा होता है तुकि इस पौधे में औस्दी गुण होते हैं जिसके चलते नैचरो, पैथिक या फिर आयोवेदिक चिकिस सालों में जड़ी गूटी के तौर पर इसका इस्तमाल किया जाता है तुलसी के वैसे तो कई प्रकार हैं लेकिन उसमें से प्रचलित प्रकार रामा और श्यामा तुलसी का है रामा तुलसी का उप्योग ज़्यादत पूजा पार्ट में किया जाता है तुलसी अपनी औस्दी गुणों के लिए काफी प्रिशत है तो वहीं रामा किसमे की तुलसी की जो पत्तिया होती है उनका स्वाद श्यामा की आपेच्छा मीठा होता है दूसर प्रकार के तुलसी है श्यामा तुलसी रामा तुलसी से थोड़ा डाक तुलसी होती है यानि इसका कलर थोड़ा सा किष्णा यानि किष्ण जैसा होता है तुलसी के पत्ते हरे और बैंगनी रंग के होते हैं वैसे तुलसी का कोई भी प्रकारों सब के अपने ही औस्दिय गुड़ है दोस्तों तुलसी का इस्तिमाल बुखार, इस्करन डिसीज, डाइजेशन और इम्मूनिटी को बढ़ाने के लिció बhi किया जाता है आपको ये बात सायदी तुलसी के और भी कई फायदे हैं पकती का उपहार है तुलसी कहा जाता है कि तुलसी डाइजेशन के लिए भी काफी फायदे मन्द है तुलसी के बारे में आपको ये भी बता दें कि कई तरह के skin diseases जो होती है उनको भी कम करती है ये तुलसी उनके इलाज के लिए भी तुलसी का ही प्रियोग किया जाता है कहते हैं कि तुलसी स्ट्रस को कम करता है साथ हाई ब्लड प्रेशर के जो पेशन्स हैं उनके लिए भी काफी फायदे मन्द है क्योंकि ये हाई ब्लड प्रेशर को कम करने का काम करता है एंटी कैंसर गुण उपलब्ध होते हैं तुलसी में अब जब इतने गुड़ है तुलसी में तो इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए कि तुलसी को खाना कैसे चाहिए तो आपको पता दें कि रोज तुलसी को दो या तीन पत्तियों को तुलसी की जो पत्तिया होती है उनको खाली पेट खाना चाहिए अगर आप ऐसा नहीं कर सकते तो आप इसकी चाय या फिकाढ़ा भी बना कर ले सकते हैं कि तुलसी खून साफ करने में काफी मदद करती है इसलिए हर व्यक्ति को तुलसी का सेवन जरूर करता चाहिए तो दोस्तों ये थी पूरी बात कि तुलसी को होली बेसल कहा जाता है तुलसी के क्या फायदे हो स रखते हैं इसको कैसे लेना चाहिए इसको लेकर ये पूरी खबर थे आप वो खबर कैसे लगी कमेंट करके जरूर बताएं फिलाल इजाज़त दे नमस्कार